महरास में आज पंडरपुर यात्रा का समापन हो रहा है करीब तीन हफते तक ये यात्रा चली आज भगवान विठल के दर्शन के लिए भगतों का सैलाब पंडरपुर में उम्रा हुआ है लाखों की भीड दर्शन के लिए पहुची है आज सुब एसीम एक नात शिंदे ने भी भगवान विठल की पूजा अर्चना की शिंदे ने राज्य की जनता की खुशाली के लिए प्राथना की शिंदे के साथ उनका परिवार और कई मंत्री भी मौजूद थे तो पंडरपुर में भक्तों का जो सैलाब उम्रा था उसकी तस्वीर भी हम आपको एक और दिख भगवान विठल की पूजा इसमें होती है और जब सियम शिंदे पूजा कर रहे थे तो उनके साथ कई मंत्री भी मौजूद थे तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि तीन हपते तक ये यात्रा चली पंडरपुर यात्रा अब उसका समापन हो गया है भक्तों का सैल पंडरपुर में उम्डा हुआ दिखाई दे रहा था और कितने भक्त थे ये आप देखिए और ये परंपरा है से ही चलती आई है ये यात्रा बहुत दिनों से चलती आई है और ये देखिए कितने भक्त वहां आते हैं सुनिए वहां पर क्या चल रहा था वहां की आवाजे फिर मैं बापस लूगा जैसे ही घड़ी का काटा दोपहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन आफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे